जिसके लिए आज तक कभी कांग्रेस या कोई और सरकार भी नहीं कर पाई, उसके लिए योगी ने वो कर दिखाया जो कभी कोई सोच भी नहीं सकता। सीएम योगी ने UP के इन कर्मियों को दिया 10-10 लाख रुपए की बड़ी सहायता, उसके साथ जल्द ही लाने जा रही इन सभी के लिए बड़ी आवासीय योजना। जी, UP के मुखिया yogi adityanath ने एक बार फिर से कुछ ऐसा किया है जिसको लेकर पूरे देश में चर्चा हो रही है, जिसके लिए आज तक देश की कोई और सरकार कभी ना सोच पाई और ना ही कभी करके दिखा पाई। उसे योगी ने सोचा और करके दिखा भी दिया। योगी ने UP के उन कर्मियों के लिए एक ऐसी योजना की घोषणा की है जिसके लिए आज तक कभी भी इस तरह की कोई योजना कोई भी सरकार नहीं बना पाई है। आप भी जानते होंगे कि देश के हर एक मुद्दे पे पत्रकार अपनी भूमिका को निभाते हुए हर एक मुद्दे से आपको रूबरू कराते हैं और देश में कहीं भी कभी भी कोई भी कितनी बड़ी घटना क्यों ना हो जाए, बिना डरे बिना सहमे अपनी पत्रकारिता की भूमिका को निभाते हैं, जिसके लिए कई बार आर्मी की तरह पत्रकारों की भी जान हमेशा खतरे में होती है। लेकिन देश के लिए किसी भी हद तक पत्रकार निष्ठापूर्वक अपने कर्तव्य का पालन करते हुए समाज में एक बड़ा योगदान देते हैं। ऐसे ही साल 2020 में जब पूरा देश कोरोना महामारी से जूझ रहा था, तब देश में शासन प्रशासन, डॉक्टर, पत्रकार और कुछ ऐसे लोग जो अपनी भूमिका बिना डरे निभा रहे थे, क्योंकि इनकी जिम्मेदारी इतनी बड़ी थी कि इन्हें अपनी जान की परवाह नहीं थी, बल्कि करोड़ों लोगों की जान की परवाह थी। इस महामारी में अपनी सेवा देते हुए कई डॉक्टर, शासन प्रशासन के कई बड़े अधिकारी, नेता, पत्रकार और इसके अलावा तमाम ऐसे लोग इस दुनिया को छोड़ के चले गए, लेकिन वो कभी अपनी जिम्मेदारी से पीछे नहीं हटे। लेकिन एक बार फिर से जब इस महामारी ने देश में पूरी तरीके से पांव पसार दिए हैं, तो इस बीच योगी ने UP के तिरपन मीडिया कर्मियों के परिजनों को 10-10 लाख रुपए की आर्थिक सहायता की घोषणा की है। उसके साथ पत्रकारों के लिए जल्द ही आवासीय योजना दिलाने की भी बात योगी ने कही है। तो चलिए जान लेते हैं कि योगी ने UP के मीडिया कर्मियों के लिए क्या कुछ प्लान किया है और किस तरीके से इन मीडिया कर्मियों के परिजनों को 10-10 लाख रुपए की सहायता दी जानी है। सीएम योगी का UP के पत्रकारों के लिए बड़ी घोषणा। सीएम योगी ने बीते कल के दिन सुशासन दिवस पर पत्रकारों के साहस और सामाजिक योगदान को नमन किया और कोरोना संक्रमित होकर जान गंवाने वाले पत्रकारों के परिजनों को 10-10 लाख रुपए की आर्थिक सहायता प्रदान की तथा हर जरूरी मदद का वादा भी किया। सीएम योगी ने कहा कि कोरोना काल के विपरीत परिस्थितियों में जिस तरीके से पत्रकारों ने अपने समाज को जागरूक किया और जो व्यवस्था की वो सराहनीय है। योगी ने कोरोना काल में दिवंगत तिरपन पत्रकारों के परिजनों को कुल पांच करोड़ तीस लाख रुपए की आर्थिक सहायता राशि प्रदान की। इससे पहले भी पिछले वर्ष जुलाई में 50 पत्रकारों के परिजनों को भी योगी ने 10-10 लाख रुपए की सहायता दी थी। आपको बता दें कि कोरोना के बीच में प्रदेश में 103 पत्रकारों का संक्रमण की वजह से निधन हो गया था। वहीं योगी सरकार ने कहा है कि राज्य सरकार हर परिवार के साथ खड़ी है और इन हालातों में जान गंवाने वाले परिवार के सदस्य को 10 लाख रुपए की सहायता राशि दी जा रही है। इसके साथ निराश्रित महिलाओं को भी नियमानुसार पेंशन, निराश्रित बच्चा मुख्यमंत्री बाल सेवा योजना और पीएम केयर योजना के तहत अन्य सहायता भी उपलब्ध कराई जा रही है।
yogi ने पत्रकारों के परिजनों को संबोधित भी किया और कहा कि पत्रकार और सरकार दोनों के रास्ते भले ही अलग क्यों न हो, लक्ष्य एक ही है। दोनों राष्ट्र मंगल और लोक कल्याण का लक्ष्य लेकर काम करते हैं। न्यूनतम संसाधन और विपरीत परिस्थितियों के बीच में लक्ष्य के सापेक्ष उनका कार्य हमेशा जारी रहता है। सरकार सभी पत्रकारों को आवासीय सुविधा भी जल्द प्रदान करेगी। गोरखपुर में एक मॉडल पर इस पर कार्य किया जा रहा है। यदि वो सफल रहा तो बहुत जल्द प्रदेश के सभी नगरों महानगरों के पत्रकारों के लिए आवासीय योजना भी लाई जाएगी। इसके अलावा yogi ने कहा कि नीति और पात्रता आदि तय करने के लिए संपादक गणों की समिति भी हमने गठित करने के निर्देश दिए हैं। कोरोना काल की चुनौतियों की चर्चा करते हुए मुख्यमंत्री ने यह बात भी कही कि बीते तीन वर्ष से पूरी दुनिया सदी की सबसे बड़ी त्रासदी का सामना कर रही है। तमाम विकसित देश भी इसके आगे पस्त हो गए हैं। प्रधानमंत्री मोदी के नेतृत्व में पूरे देश की जिस तरह टीम के रूप में अनुशासन का काम चल रहा है, उससे कोरोना पर काबू पाया जाएगा। और पिछली बार भी इसका परिणाम रहा था कि आज यूएनओ, WHO सहित अनेक विकसित देश भी भारत के को प्रबंधन की सराहना कर रहे हैं। खबर कैसी लगी हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में दें। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करें। पेज पर नए हैं तो लाइक और फॉलो करना ना भूलें।